Hello friends, welcome back to my YouTube channel. आज मैं आपको बताने वाली हूँ latest procedure of driving licence exchange का कि अगर आप पुर्तगाल में हैं या फिर आना चाह रहे हैं और आपके पास अपनी होम कंट्री का Driving License है तो आप उसे पुर्तगाल के अंदर कैसे exchange कर सकते हैं। मैं इसका लेटेस्ट प्रोसीजर लेकर आई हूँ क्योंकि अभी अभी मैंने अपना जो Driving License है वो exchange करवाया है। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मेरा Driving License. तो ये सिक्स मंथ के लिए अभी वैलिड है, तो सिक्स मंथ के अंदर अंदर मेरा कार्ड भी बनकर आ जाएगा Driving License का। तो इसका एक्सपीरियंस मैंने सोचा आपके साथ शेयर करूँ क्योंकि लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन है, ताकि किसी भाई की हेल्प हो सके, तो इसलिए मैंने ये वीडियो बनाई है। तो इसके लिए मैंने क्या क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करवाए हैं, क्या इसका प्रोसीजर है, कैसे अप्लाई किया है और कितने टाइम में मुझे ये Driving License मिल गया है। इस Driving License के ऊपर मैं गाड़ी चला सकती हूँ। तो सबसे पहले हम बात करेंगे Driving License की के डॉक्यूमेंट्स की। तो डॉक्यूमेंट्स में आपको सबसे पहले आपके पास Driving License होना चाहिए अपनी होम कंट्री का। Driving License के बाद आपके पास नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट होना चाहिए। नंबर थ्री पे आता है मेडिकल सर्टिफिकेट। मेडिकल सर्टिफिकेट आपको पुर्तगाल में ही बनवाना है। यह आपको कैसे बनवाना है, कहाँ से बनवाना है, इसके ऊपर मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर ये वाली वीडियो डाली हुई है, तो आप इसको देखेंगे तो आपको फुल प्रोसीजर समझ में आ जाएगा कि कहाँ से आप बनवा सकते हैं और वो वैलिड होता है। उसके बाद हम बात करेंगे आपके पास रेजिडेंसी कार्ड होना चाहिए पुर्तगाल का। रेजिडेंसी कार्ड अगर नहीं है, पहले हो जाती थी अप्लाई फाइल्स, लेकिन अभी जो है ड्राइविंग रेजिडेंसी कार्ड के बिना Driving License exchange नहीं हो पा रहा है। उसके बाद हम बात करेंगे कि आपके पास डोमिसाइल फिस्कल सर्टिफिकेट होना चाहिए जो आप अपने फाइनेंस पोर्टल से डाउनलोड कर सकते हैं। इसके ऊपर भी मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है अपने यूट्यूब चैनल पर, आप देख सकते हैं। तो इस वीडियो को आप देखेंगे तो आप अपना जो फिस्कल डोमिसाइल सर्टिफिकेट है वो इसी तरीके से डाउनलोड कर सकते हैं। तो अगर आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, पांच डॉक्यूमेंट्स हैं, तो आप अपनी जो फाइल है वो ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं Driving License की। तो ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको कलेक्ट करने हैं। उसके बाद आईएमटी की वेबसाइट पर जाकर आपको ऑनलाइन अपना फॉर्म फिल करना है और ये सारे डॉक्यूमेंट्स पीडीएफ में के रूप में सबमिट करने हैं। तो ये कैसे आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है इसके ऊपर भी मैंने ये वीडियो बनाई हुई है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। उसके बाद आपके पास पंद्रह दिन का टाइम होता है। पंद्रह दिन में आईएमटी ऑफिस से आपके पास मेल आती है फिफ्टीन वर्किंग डेज़ में कि अगर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स ओके हैं तो वो आपको अपॉइंटमेंट की मेल कर लेते कर देते हैं कि आप अपॉइंटमेंट बुक कर लें, या फिर आप डे बाय डे के डे जाकर भी वहाँ अर्ली मॉर्निंग में वहाँ पर अपनी अपॉइंटमेंट ले सकते हैं।
वहाँ पर आपको जाकर टोकन लेना होता है आईएमटी ऑफिस में और फिर आप वहाँ पर अपने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करवा सकते हैं। अगर आपके पास कोई मेल नहीं आती है तो उससे पहले आपने कोई भी अपॉइंटमेंट बुक नहीं करनी है। जब उनकी आपके पास अपॉइंटमेंट के लिए मेल आती है कि आप अपने, आपके सारे डॉक्यूमेंट्स ओके हैं, आप अपॉइंटमेंट बुक कर लीजिए, वो आपको प्लेसेस भी बताते हैं मेल के अंदर कि आप इस इस प्लेस पर जाकर अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। तो उन उन प्लेस पर जाकर आप ऑनलाइन अपनी अपॉइंटमेंट बुक कर सकते हैं। आप अपॉइंटमेंट कैसे बुक कर सकते हैं, इसके ऊपर भी मैंने ये वीडियो बनाई हुई है, आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। तो अपॉइंटमेंट आप पंद्रह दिन के बाद आपके पास मेल आ जाती है, अगर आपके सारे डॉक्यूमेंट्स ओके, अगर नहीं है ओके तो वो आपके पास मेल करेंगे। अगर आपका कोई फॉल्ट आ जाता है तो दोबारा से आपसे डॉक्यूमेंट मांगे कि आप ये डॉक्यूमेंट्स दोबारा से सेंड कर दीजिए। तो आप दोबारा से सेंड करेंगे तो फिर आपके पास पंद्रह दिन का टाइम लगता है। इससे अच्छा है कि आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स पहले ही कलेक्ट कर लीजिए। तो पंद्रह दिन के अंदर आपके पास मेल आ जाती है अपॉइंटमेंट के लिए, आपको अपॉइंटमेंट के लिए बुक करनी है। और जिस दिन आपकी अपॉइंटमेंट होगी, जिस दिन आपको आईएमटी ऑफिस जाना है, ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको लेकर जाने हैं जो मैंने आपको बताए हैं। ये आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स लेकर जाने हैं, अपना ओरिजिनल Driving License लेकर जाना है, क्योंकि Driving License वो वहाँ पर सबमिट कर लेते हैं और आपको पुर्तगी, पुर्तगाल का Driving License वो दे देते हैं साथ के साथ। तो जब आप सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर जाएंगे वहाँ पर वो आपकी पिक्चर लेंगे, जब आपकी टर्न आएगी तो वो आपकी पिक्चर लेंगे और साथ के साथ आपको ऐसा जो है Driving License दे देंगे जो कि सिक्स मंथ के लिए वैलिड होता है। तो सिक्स मंथ के अंदर अंदर आपका Driving License का जो कार्ड होता है वो भी बनकर आ जाता है। अगर सिक्स मंथ के अंदर आपका Driving License कार्ड बनकर नहीं आया है तो उसके एक्सपायर होने से पहले आपको दोबारा से उसी आईएमटी ऑफिस जाना होगा और उनको बोलना होगा कि मेरा ये एक्सपायर होने वाला है और मेरे पास कार्ड भी अभी तक नहीं पहुंचा है। तो वो दोबारा से आपको सिक्स मंथ का ऐसा ही Driving License निकाल कर दे देंगे जिसमें आप गाड़ी आसानी से चला सकते हैं। तो इस बीच आपका Driving License डेफिनेटली बनकर आपके पास आ जाएगा। तो ये प्रोसीजर होता है फ्रेंड्स, इसमें कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है, कहीं आपको चक्कर नहीं लगाने किसी ऑफिस के, तो सिर्फ आपको ये डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। उसके बाद आपको ऑनलाइन अप्लाई करना है, उसके बाद आपके पास अपॉइंटमेंट के अपॉइंटमेंट बुक करने की डेट आती है तो अपन अपने अपॉइंटमेंट बुक करनी है और वहाँ पर अपने सारे डॉक्यूमेंट सबमिट करवाने हैं, तो आपका Driving License exchange हो जाता है। I hope friends आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। इसके अलावा अगर आपके कोई और कमेंट है तो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप बता सकते हैं। अगर आपका कोई क्वेश्चन है Driving License exchange से रिलेटेड, तो <clears throat> I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स एक और नई वीडियो के साथ। Bye bye.